तो आज हम बात करने वाले हैं कि राजी क्या होता है तो अगर हम देखते हैं तो simply कहते हैं कि राजी बिहार जहार खंड मत ब्रिस बैंगलोर इन्हे राजी कहा जाएगा तो इन्हे राजी नहीं कहा जाएगा यह गलत एंस्वर है किसी भी politics student के लिए बिल्कुल भी गलत एंस् अगर कोई आम व्यक्ति कहता है कि यह राजी हैं तो ठीक है कोई व्यक्ति लेकिन हम पॉलिक्स पड़ रहा है तो हमारे लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि रियल में जो meaning है राजी की वह क्या है तो चार तत्तों से मिल कर बंगते है राज पहला है जन्ता यानि कि people जो कि बहुत ज़रूरी है और दूसरा है भूमी यानि कि उसका लेंड होना चाहिए और चोथा है सरकार यानि कि वहाँ की जन्ता जो है उससे चलाने के लिए सरकार कि आप शक्ता होगी, सारे लोग सकता सभाल नहीं सकते हैं, इसलिए सरकार इस बहुत इंपोर्टेंट है। और चौथा, जो कि सबसे बहुत जाद इंपोर्टेंट है, यह नहीं रहेगा, तो सब तीनों राय के भी आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे। जो कि सब्रेन, यानि कि संप्राभू, जैसा कि आप जानते होंगे कि 1947 से पहले जब हमारा देश नहीं आ जाद हुआ तो यह तीनों चीज तो थें हैं हमारे देश में, पीपूल भी था, लैंड भी था, गवर्मेंट भी था, यही बस एक चीज नहीं था, यानि कि अगर कोई हमें अपना नीजी मामला, अगर लेना हो निर्ण है, तो हम किस पर अधारिक थें, प्रिटिस पर अधारिक थें, जो कि एकदम समझ लोग की सॉबरेन बिल्कुल भी नहीं था, तो यही हमारे जो चारत्तों हैं, यह बताते हैं कि क्या राजी होता है, और यह जो भी आज़ होते हैं, यह गलात एंस्वर हैं, तो वेट किसी हमारे इनी वीडियो का जल्दी जल्दी लाएंगे, बाई